गुड इवनिंग स्टूडेंस तो कल 25 जून को जिन जिन स्टूडेंस का एंटरंस एक्जाम है उन सबको all the best सबसे पहले आपने एंटरंस एक्जाम के स्टूडूल पर अपनी डेट और टाइमिंग ध्यान से देख लेनी है जो भी आपकी टाइमिंग होगी उससे एक अवर पहले आप पहुंचे होने चाहिए अपने वेन्यू पर जहां भी आपका एंटरंस एक्जाम है उनिवस्टी केमपस में और आप सबके एंटरंस एक्जाम के एड्मिट कार्ड पब्लिश हो चुके हैं तो आप सबने अपना अपना एड्मिट कार्ड डाउनलोड करकर और प्रिंट करवाकर लेकर जाना है एंटरंस एक्जाम देने और साथ-साथ में आपके पास आपका कोई ID प्रूब भी होना चाहिए और जो आपका entrance exam होगा वो MCQ-based होगा और कोई भी negative marking नहीं होगी तो आप सबने सभी questions attempt करके आने हैं entrance exam तो 90% students अराम से clear कर जाते हैं लेकिन admission बस merit list वाले students को ही मिलती है और जो OMR sheet है वो आपने black ball pen से फिल करनी है पाके attention लेने की ज़रूट नहीं है entrance exam इतना जएदा hard भी नहीं होता all the best once again सभी students को और जो आपके entrance exam का result है वो maximum 2-3 days और minimum 1 day के बाद publish हो जाता है G&U के official website पर तो आप सब इस channel के साथ जुड़े रहो आपके entrance exam, merit list और counseling को लेकर सभी updates आपको इसी channel पर मिलेंगी तब तक इस video को like कर दो, share कर दो सभी friends के साथ, channel जुरूर subscribe कर लेना और bell icon भी प्रेस कर देना Thank you